हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे channel international affairs in Hindi में। दोस्तों, आज हम लोग जिस टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं वो इस वक्त बेहद ट्रेंड में है और उसकी वजह कहीं ना कहीं यूक्रेन पर हो रहा रशिया का इन्वेजन ही है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि आज से ठीक चार महीने पहले रशिया ने यूक्रेन में मिलिट्री इन्वेजन किया और तब से लेकर आज तक पूरी दुनिया में इकोनॉमिक क्राइसिस बने हुए हैं। दुनिया भर के देश रशिया के प्रेसिडेंट vladimir Putin से इस चीज की मांग कर रहे हैं कि वो अपनी मिलिट्री यूक्रेन से वापस बुला ले और इस लड़ाई को रोक दे, जिससे कि दुनिया भर में जो भी रिसोर्सेज और फाइनेंस को लेकर परेशानी चल रही है वो खत्म हो जाए और साथ ही साथ यूक्रेन में हो रहे मानवाधिकार के उल्लंघन भी रुक जाए। vladimir Putin के इस यूक्रेन इन्वेजन के फैसले को लेकर हाल ही में हो रही G7 summit के दौरान दुनिया की सबसे बड़ी बड़ी डेमोक्रेसी के लीडर ने vladimir Putin का मजाक उड़ाया। चांसलर ओलाफ स्कोल्ज ने इस G7 summit को होस्ट किया। समिट के दौरान यूनाइटेड किंगडम के प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन ने कहा कि क्या हमें जैकेट पहने रहना चाहिए या जैकेट उतार देना चाहिए। इस पर कनाडा के प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि हमें इंतजार करना चाहिए, जब फोटो सेशन स्टार्ट हो तभी हमें अपनी शर्ट उतार कर अपनी ताकत दिखानी चाहिए। इस पर बोरिस जॉनसन ने कहा कि हमें फोटो खींचने का इंतजार नहीं करना चाहिए क्योंकि हम vladimir Putin से ज्यादा ताकतवर है और हमको शो ऑफ करने की कोई जरूरत नहीं है। इस बात पर जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि हमको बिना शर्ट के हॉर्स राइडिंग करते हुए भी फोटो खींचनी चाहिए। आपको बता दें कि उनका इशारा vladimir Putin की 2009 की bare chested horse riding photo की तरफ था। जस्टिन के इस कमेंट पर European Commission president Ursula von der Leyen ने कहा कि bare chested horse riding photo का आइडिया सबसे बेस्ट है। आपको बता दें कि Russian president vladimir Putin कई बार शर्टलेस फोटोज में दिखाई पड़े हैं। उन्होंने अपनी ताकत का प्रदर्शन करते हुए भी ऐसी कई फोटोज डाली हैं। रशियन मीडिया ने उनके एक ब्राउन घोड़े पर बैठकर हॉर्स राइडिंग करती हुई फोटो, जिसमें कि उन्होंने राउंड सनग्लासेस, गोल्डन चैन और मिलिट्री ट्राउजर पहनी हुई थी, उसको भी पब्लिक किया था। इस बार की G7 summit का मेन एम ये था कि रशिया को ज्यादा से ज्यादा आइसोलेट करके उसको मजबूर किया जाए कि वो यूक्रेन में हो रहे अपने एक्शंस पर रोक लगाए और इसी के चलते इस G7 summit में ब्रिटेन, कनाडा, जापान और यूनाइटेड स्टेट्स ने रशिया से हो रहे गोल्ड इंपोर्ट पर लगाया बैन। आपको बता दें कि G7 में Britain, Canada, Japan, United States, Italy, France और Germany भी आते हैं। इस बारे में आप क्या सोचते हैं कमेंट करके बताइए और ऐसी ही नई वीडियोस के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए।